नमस्कार, Make it with kavita में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Navratri स्पेशल Sabudana vada की रेसिपी। ये बनने में बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही tasty लगते हैं। तो चलिए बिना देर किए बना लेते हैं crispy और tasty Sabudana vada. तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है 1 कप साबूदाना और इसको मैंने 3 से 4 बार अच्छे से वॉश करने के बाद में 3 घंटे के लिए भिगा दिया था। तो देखिए कितना बढ़िया एकदम सॉफ्ट हो गया है साबूदाना। तो अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं आलू। तो यहाँ पे मैंने 4 बड़े आलू लिए हैं, इनको मैंने पहले ही बॉईल कर लिया था। तो इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे 8 से 9 चम्मच मूंगफली दाना। तो ये छोटा चम्मच मूंगफली दाना लिया है मैंने और इसको पहले भून लिया था अच्छे से और उसके बाद में दरदरा पीस लिया है। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे 1 चम्मच कुटा हुआ काली मिर्च लिया है और अगर आप व्रत के लिए बना रहे हैं तो सेंधा नमक ले लें, बिना व्रत के लिए आप नॉर्मल नमक का यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ में ही मैंने यहाँ पे लिया है 2.5 चम्मच कटा हुआ, बारीक कटा हुआ हरा धनिया और एक छोटी हरी मिर्च ली है। इन सबको हमें मिक्स करके अच्छी तरह से एक डो बना लेना है। तो यहाँ पे मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स कर ले रही हूँ और ये डो बनके तैयार है। तो अब सबसे पहले हम हाथों में लगाएंगे थोड़ा सा ऑयल, जिससे कि ये जो मटेरियल है वो हाथों में चिपके नहीं। और इसको हल्का सा प्रेस करते हुए ऐसे गोल गोल घुमाते हुए, या आप चाहें तो गोल भी बना सकते हैं वड़ा, और या तो आप थोड़ा सा हल्का सा ऐसे चपटा भी कर सकते हैं इसको, जैसा भी आपका खाने का मन हो। तो मैंने ले ली है कढ़ाई और कढ़ाई में मैंने मस्टर्ड ऑयल ले लिया है। और आपको याद रखना है एक चीज़, जिससे कि आपके वड़े जो हैं वो बिल्कुल टूटेंगे नहीं। आप पहले एक ही वड़ा डालें कढ़ाई में, उसके 1-2 सेकंड के बाद में दूसरा वड़ा डालें। और इकट्ठे आपको ढेर सारे वड़े नहीं तलने हैं, 2 से 3 ही आप क्वांटिटी रखिए। और आपको बिल्कुल आराम से इसको मीडियम फ्लेम में धीरे-धीरे इसको बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है। अगर आप बहुत ज़्यादा चला देंगे तो ये जो वड़ा है एकदम टूट जाएगा। तो धीरे-धीरे से चलाते हुए आपको गोल्डन ब्राउन होने तक वड़ों को फ्राई कर लेना है। इस, इनको फ्राई करने में बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं लगता है, इसलिए आप ये देखिए धीरे-धीरे जो वड़े हैं ये मीडियम फ्लेम पे मैं इनको फ्राई कर रही हूँ। तो अब ये हल्के गोल्डन हो चुके हैं। तो अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ पे मेरे crispy Sabudana vada बनके तैयार हैं। ये बाहर से बहुत ही कुरकुरे होते हैं और अंदर से उतने ही सॉफ्ट होते हैं। ये देखिए, तो मैं इसे टमाटर की चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ और मेरे जो Sabudana vada हैं ये बिल्कुल बन के तैयार हैं। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें। मेरे चैनल पर आप नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ ही आप बेल आइकन का जो बटन है आप उसे प्रेस कर दें।